खबरों में बने राने के लिए देखते रहें केनन मेडिया सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हाँ पैल आइकन दवाना ना भूलें की हत्या की जाँ चकी जा रही है इसके लिए आठ टीमे बनाई गई है वही दोनों पलिस वालों को SPO कप्ता अन्वे हवलदार रविंद्र के शवों का पोस्ट माटम चल रहा है प्रथम दरश्टी में अगर देखा जाए तो ये बात सामने आ रही है कि उसके मुताबिक दोनों पलिस वालों की हत्या किसी तेजदार हतियार से की गई है पीम की पुरी रिपोर्ट में हत्या का खुला सा होगा गोरतलब है कि सोमवार रात को बदमाशों ने गोहाना में बड़ी वारदात को अंजाम दिया बदमाशों ने बरोदा धाना के अंतरगत गाउं और इसके साथ ही दोनों पलिस करमचारियों के शहीद हो जाने से पूरे शेत्र में गम का माहौल बना हुआ है के ना इन मीडिया के लिए गोहाना से राजेंदर कुमार क्योंकि तुलिस के राजाद को जब सब्लोग सोते हैं उस वक्तों समाच सुरक्षित रहे और खानून ना तोड़ा जाए इसके लिए वो निकलते हैं अपनी जान को जोखित में डालके और कल कुछ असमाजिक तत्यों ने हमारे दो जवानों की हत्या कर दी इसके लिए मुझे बहुत दुख हुआ है क्योंकि हमारे तुलिस तर्वार के दो बहुत ही जवान और काबिल और निर्भीक शक्स उन्होंने कल अपने प्राणों की आहोती दे दी और हम लेकिन उनकी जो उस बलिदार को व्रत नहीं जाने देंगे जो असमाजिक तत्यों है ने यहां पर जो अब तक तक तफ्तीश हुई है उसकी समीक्षा की है एस्पी साब और एड़ी जी रोता क्रींच के साथ ने और हम कई लाइस में काम कर रहे हैं लगवाद आठ टीमें बनाई गई हैं जो इसके सभी पहलों को हम देख रहे हैं सबसे इपॉर्टिट बात है कि इसमें कोई क्रिमिनल कॉस्प्रीशी तो नहीं है कोई शटन्थ त मैं कोई छोडी पेश करके कुछ भी कहना चाहूंगा और मैसे यह कहूंगा कि मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी पुलिस इस ब्लाइंड मर्डर को बिल्कुल सॉल्व करेगी अंदे पुलिस परवार के जो सदस्वें को खोया है समाज ने यह पुलिस कर्मी जिनों ने क आगे बढ़के भुकों को खाना पहुचाया प्रवासी मज़्दूरों को शेकर्स में पहुचाया जनसेवा करी आज उनके साथ कुछ समाजी करी तो मुझे पूरा विश्वास है कि पूरा समाच दौहाना का बडोजा का गुटाना के इतने गाउं हमारे साथ में खड़ा ह कि पूरा प्रवासी में पर जाना का बड़ा प्रवासी में जनसेख करना चाहिए कि जो इंगरी जाखना है उससे लगता है कि चाकु भी मारे गए तो गोली को रूलाउट नहीं कर सकते हैं तो पूरा जो एक्स रे होता उसके बाद ही पता लगेगा उसमें कहना मुशकिल ह क्योंकि उनके बाडी लोगां थी, ब्लड लॉस लॉगां थी, कोई जाज में सर कोई खौल मिला गोली का, कोई रही जाज की बाते हैं, ये बताना हिस्सा में उचित नहीं होगा, जब वो उचित स्टेंज होगी आपको बिताए जाएगा, परिवार को पूरी साहिता मिलेगी इंडिजीपी साब सहीद का दर्जा देने की बात है, जैसे माले क्योंकि एक तरह से साधत ही है, बिल्कुल वो 100% शहीद है, अजर वो शहीद नहीं है, तो कौन शहीद है, बिल्कुल सहीद है, बिल्कुल हमारा जो वो नोने जन सेवा में और अपनी डूटी को निर्वा कर करते हुए, आसमाजिक तत्वों के साथ मुडवेव में उनकी बिल्ती हुई है, शद्पतिशत वो शहीद है, वो शहीद के लिए जो सरकार की पॉलिसी है, पता लगा सर किस चीज़ पे थे, कितने लोग थे, कुछ इस तरह का कुछ अभी तक, लिके ये तफ्तीश की बाते हैं, और अभी उसको बताने से तफ्तीश प्रवावित हो सकती है, जो मुझे में उनको लाब हो सकता है, उनको ये दित, तो हम अभी कुछ नहीं कहना चाहेंगे इस वारे में, सर गोहाना मंदल में, एक अप्ती में सर्ची मुट्र हो चुके हैं, और जो कोई व्यारोपी ग कुछ में ज़ादा समय लग जाता है, आप पिछले वर्ष भी बहुत मुर्डर सुएते हैं, साड़े मुर्डर हमने वर्क आउट किये, सब के दोश्यों को पकड़ा, चाहे वो प्रफेशनल किंबल थे, चाहे किसी को थाइलेंड से उठा के लाए, कहीं से भी लाए, राज जो है, आपको मालूम है कि समाज में जब ये लॉक डाउन था, उसमें सब कुछ बनता है, सब का निकलना भी खतर था, तो गेड़ महीने, दो महीने क्राई में भारी गिरावट आई, अब एक्टिविटीज खुली हैं, लोग निकल रहे हैं, तो किसी की जो दुश्मनी थी वो अपनी दुश्मनी निकाल रहे हैं, तो जितने जो आपने बताए मुर्डर्स, जादा दाल मुर्डर, कोई प्रोकेशनल क्राइम नहीं है, वो लोगों की आपसी रजजिश, दुश्मनी का नतीज़ा हैं, और हम उनको ज़रूर बकाट कर लेंगें, जड़प भी होई ह हमारे मुराजिमों ने उन से लोहा लिया है, वो अपनी डूटी का देल्वार करते हुए, जड़प है और वो अपनी डूटी पे रात में गष्ट होती है, हर्याना में, रात के ग्यारा मिजे से सुम्ह चार मिजे की नाइक पेट्रोलिक हर ठाने हर चौकी से निकलती है, व जिसे पुलिस के उपर से अब लेव रहे हैं, इसे लोगों का पुलिस के उपर से तो विश्वास उठी रहा है, साथ ही खुद भी ऐस रुक्षित में अश्चित कर लिए, जी नहीं, मैं आपसे बिल्कुल सहमत नहीं हूँ, पुलिस से कोई विश्वास नहीं उच्छा लो